Let's do question number three of exercise four E, that is quadratic equation. Question number three is the sum of two natural number is twenty-eight. दो नेचुरल नंबर का सम twenty-eight है और उनका प्रोडक्ट one ninety two है। Find the numbers. तो कैसे करेंगे? देखिए दो नंबर है, कोई ज़रूरी नहीं है सेम होंगे, तो मैं इसको टू वेरिएबल में समझाती हूँ लेकिन वन वेरिएबल में ही करूँगी, राइट। तो मैंने कहा let the number be x, right, and y. दो नंबर्स हैं, ऑब्वियसली दोनों अलग अलग होंगे, तो x and y हो गए दो नंबर्स। तो अब वो कह रहा है दोनों नेचुरल नंबर का सम ट्वेंटी एट है, तो इन दोनों का सम ट्वेंटी एट हुआ, तो ये x plus y equals to twenty eight. और क्या कह रहा है, और कह रहा है and the product is one ninety two, तो इस इसका प्रोडक्ट वन नाइन्टी टू है, राइट। अब कैसे करेंगे इसे सॉल्व, हमें नंबर निकालना है, तो नंबर कैसे निकालेंगे? देखिए यहाँ पे किसी भी एक वेरिएबल को चुन लीजिए, लाइक हमने x चुन लिया, तो x चुन लिया तो हमें y की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ से हमारी ईजिली y की वैल्यू निकल जाएगी। Y की वैल्यू क्या निकल जाएगी, ट्वेंटी एट, और x उधर जाके माइनस का हो गया, तो हमें पता चल गया अगर हम एक नंबर x मानते हैं तो दूसरा नंबर कितना हो गया, ट्वेंटी एट माइनस एक्स। ये ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको यहाँ पे टू वेरिएबल के थ्रू समझाया जिससे कि आप ईजिली कर सकें, लेकिन उस सेकेंड वेरिएबल की वैल्यू निकालनी सिखाई है कि जो ये आ गई। अब वो कह रहा है अब हमारा x ही एक नंबर है, अगर x number है और दो नंबर का सम x और y का सम ट्वेंटी एट आता है तो दूसरा नंबर कितना होता है, ट्वेंटी एट में से वो माइनस कर देते हैं x, right, ये दूसरा नंबर हो गया। अब ये वाला इसका और इसका प्रोडक्ट वन नाइन्टी टू है, ये ये दिखा रखा है मैंने, देखिए ये दिखा रखा है x into y equals to one ninety two. तो हम क्या करेंगे, x into y की वैल्यू क्या आई थी, ट्वेंटी एट माइनस एक्स आई थी, is equals to one ninety two. आप एग्जाम में डायरेक्टली कर सकते हैं, let the number be x and second number be twenty eight minus x. मैंने ये आपको पूरा समझाने के लिए लिखा है। अब इसको ब्रैकेट्स को ओपन कर लेंगे तो ये आया twenty eight into x minus x into x is x square equals to one ninety two. क्योंकि यहाँ पे हमारा एक्स स्क्वायर नेगेटिव है, हम इसे उठा के इधर ले जाएंगे, तो ये आ गया zero equals to one ninety two plus x square minus का twenty eight x. Sign change हो जाते हैं जब अपनी प्लेस से इक्वल टू के लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड जाएगा। अब इसको क्या लिख सकते हैं, x square minus twenty eight x plus one ninety two लिख सकते हैं। अब वन नाइन्टी टू की स्प्लिटिंग में हमें पता है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, तो ये आ गया one ninety two x square. अब इसके फैक्टर्स करेंगे तो चलिए वन नाइन्टी टू के फैक्टर्स निकाल लेते हैं। Two nine ज़ा eighteen, two six ज़ा twelve, again two, two four ज़ा eight, two eight ज़ा sixteen, two to ज़ा four, two four ज़ा eight, two twelve ज़ा twenty four, two six ज़ा twelve, two three ज़ा six and three one ज़ा थ्री। तो अब फैक्टर्स करते हैं इसके कि ट्वेंटी एट बैठे प्लस माइनस करके। तो देखिए टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। सिक्सटीन एंड ट्वेल्व हमारे फैक्टर्स बन सकते हैं। तो मैंने यहाँ लिख दिया sixteen x and twelve x. अगर हमें इन दोनों को प्लस करना है तो इसका मतलब दोनों का साइन मिडिल टर्म वाला होगा। तो यहाँ पे हमने दोनों का साइन सेम कर दिया। तो ये आ गया x square minus sixteen x minus twelve x plus one ninety two. अब ये वैल्यू इधर लिख रही हूँ और इक्वल टू ज़ीरो कर दूंगी। तो x common आ गया, तो x common आया तो क्या बचा, x minus sixteen बचा। इसी तरीके से ट्वेल्व कॉमन आ गया तो क्या बचा, x minus, अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, सिक्सटीन इक्वल्स टू ज़ीरो। अब x minus sixteen common ले लिया तो क्या बचा, x minus twelve equals to zero. अब x minus sixteen and x minus twelve equals to zero आया था। अब x की वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। तो x minus sixteen को ज़ीरो के इक्वल रखा तो x कितना आ गया, सिक्सटीन, और x minus twelve को ज़ीरो के इक्वल रखा तो x कितना आ गया, ट्वेल्व। तो हमारे दो नंबर्स कौन कौन से हो गए, सिक्सटीन और ट्वेल्व। तो हम यहाँ लिख देंगे number, the numbers are sixteen and twelve is the answer. Let's do question number fourth. Question number fourth is the sum of the square of two consecutive positive integers. हमें सम निकालना है किसका, square of two consecutive positive integers का सम है थ्री सिक्सटी फाइव। तो हमारे कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स कौन से होते हैं, कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स होते हैं लगातार वाले नंबर्स। तो हम उसको क्या क्या लिखते हैं, अगर मैंने एक नंबर x माना, let the number be x, अगर कोई भी नंबर में x मानती हूँ तो कॉन्जिक्यूटिव नंबर क्या होगा? लाइक like, अगर मैं टू कहती हूँ तो उसका कॉन्जिक्यूटिव नंबर है थ्री, तो टू को थ्री कैसे बनाऊंगी? अगर मैं टू में वन प्लस कर दूंगी तो थ्री आ जाएगा। अगर थ्री कॉन्जिक्यूटिव कहता है तो टू प्लस वन किया, थ्री आया, अब थ्री प्लस वन कर दूंगी, राइट। तो फर्स्ट कॉन्जिक्यूटिव नंबर ये हो गया and second consecutive second consecutive number क्या हो गया हमारा, x plus one हो जाएगा, राइट। अब क्या कह रहा था, जैसे जैसे कह रहा था वैसे वैसे करेंगे। The sum of the squares of the two consecutive positive numbers, दोनों का स्क्वायर, तो that means अगर मैं x का स्क्वायर करती हूँ, सम कह रहा है तो प्लस, इसी तरीके से अगर मैं x plus one का स्क्वायर करती हूँ, इन दोनों का सम हमारा था थ्री सिक्सटी फाइव, ये आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब x का square is x square plus a plus b का होल स्क्वायर, तो ये क्या होगा, a square plus b square plus two into x into one equals to three sixty five. तो ये कितना आ गया, x square plus x square plus, क्योंकि यहाँ पे प्लस साइन था इसलिए मैंने अलग से ब्रैकेट नहीं लगाया, वरना अलग से ब्रैकेट लगाना पड़ता। वन का square is one, two x equals to three sixty five. अब थ्री सिक्सटी फाइव को राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड ले आएंगे, तो ये आया टू एक्स स्क्वायर, क्योंकि दोनों एक्स स्क्वायर की वैल्यूज थी, plus two x plus one minus three sixty five equals to zero. तो ये आ गया two x square plus two x, एक प्लस का है एक माइनस का है, आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो ये आ गया three sixty four equals to zero. अब हमें दिख रहा है दिख कि पूरी इक्वेशन टू से डिवाइड हो रही है। जब भी हमें डिवा जब भी हमें डिवाइड करना होता है तो दोनों साइड करेंगे, तो हमने डिवाइड बाय टू कर दिया, तो ये कितना आ गया, x square plus x minus, अब टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड टू टू ज़ा four equals to zero upon two is zero. अब फैक्टराइजेशन करने के लिए इसकी मल्टीप्लिकेशन इससे, तो ये आ गया हमारा माइनस का one eighty two x square. अब इसके ऐसे दो फैक्टर्स प्लस माइनस करके प्लस एक्स आए, तो हमने वन एट्टी टू के फैक्टर्स निकाल लिए, टू नाइन ज़ा एटीन, टू वन ज़ा टू एंड ये गया सेवन से, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन एंड थर्टीन वन ज़ा। तो ये क्या आ रहे हैं हमारे फैक्टर्स, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन एंड थर्टीन आ रहे हैं, तो हमने कहा फोर्टीन एक्स और थर्टीन एक्स, लेकिन कैसे होंगे, माइनस होगा तो ऑपोजिट साइन होंगे, तो बड़ा वाला प्लस का जो मिडिल टर्म है और छोटा वाला माइनस का। तो ये क्या हो गया, x square plus fourteen x minus thirteen x minus one eighty two equals to zero हो गया। अब x common लिया तो क्या बचा, x plus fourteen बचा। इसी तरीके से माइनस थर्टीन कॉमन लिया तो क्या बचा, x plus fourteen. जब भी माइनस कॉमन लेते हैं तो अंदर का साइन चेंज हो जाता है। अंदर का साइन कैसे, देखिए यहाँ माइनस था तो क्या लिखा हमने, प्लस लिखा। अब x plus fourteen and x mi x plus fourteen common लिया तो क्या बच गया, x minus thirteen बच गया इक्वल्स टू ज़ीरो। अब नंबर निकालने हैं तो x plus fourteen को हमने ज़ीरो के इक्वल रखा तो x कितना आ गया, माइनस फोर्टीन, और x minus thirteen को हमने ज़ीरो के इक्वल रखा तो x कितना आ गया, थर्टीन। अब नंबर हमारा नेगेटिव तो हुआ नहीं, हो नहीं सकता नेचुरल नंबर, तो हमारा नंबर क्या हुआ, थर्टीन। तो if first number is first consecutive number is thirteen, तो सेकंड नंबर क्या हुआ, सेकंड नंबर हमारा था x plus one, x की वैल्यू थर्टीन आई तो thirteen plus one that is fourteen. तो टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर कौन कौन से हो गए, thirteen and fourteen are the answer.